आदर्निय बंधू माताव वे मेरी प्यारी बेहनू राधी राधी आप सभी का हमारी इस यूट्यूब चैनल जीवन की धारा पर बहुत-बहुत स्वाग थे बंधू आज हम इस वीडियो में सोम्वतिय मावस्या की कथा सुनेंगे जीसे सुनने सुनाने से पित्र पूर्वजों की कृपा से साथ पीडियों तक धन धानने की कोई कमी नहीं रहती सुक्सो भग्य में वृध्धी होती है कथा सुनने के बाद यदि आप हमारी चैनल पर नए हैं तो कृपय हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे वीडियो को शेर वे लाइक भी जरूर करें बंद्वू जब अमावस्या तिथी सोमवार के दिन होती है तो उसे सोमवती अमावस्या कहते हैं अमावस्या तिथी पित्र पूर्वजो को समर्पित तिथी है हमारे हिंदु धर में अमावस्या तिथी का बहुत अधिक महत्व है और उस पर यदि अमावस्य तिथी सोमवार के दिन हो तो उसका महत्व और अधिक बढ़ जाता है इस दिन पित्र पूर्जो के निमित किया गया दान पुन्ने का कारे मनुष्य को पीडी दर पीडी सुक्सो भग्य अनवे धन को देने वाला होता है सोमवती अमावस्य के दिन महिलाएं पीपल की पूजा, कच्ची, लसी, जल, रोली, मोली, गुड, चावल, फूल, फल, मिठाई, आदी जड़ा करती हैं पूजा के बाद पीपल के पेड की फेरी लगाई जाती है किसी भी मनो कामना की पूर्ती के लिए महिलाएं इस दिन पीपल के पेड की पूजा करते हुए फल चड़ाती हैं और तेरा सोमवती अमावस्य करने का संकलब लेती हैं अमावस्य तिथी की कथा सुनती हैं चड़े हुए फल वे मिठाई, पूजा के बाद ब्रहामन को दे दिये जाते हैं, पीपल की पूजा चड़ाए गए कच्चे दूद वे जल से पित्र परसन होते हैं, वे अपने परिवार को सुक सम्रिधी वे खुश हाली का अशिरवात परदान करते हैं, तो आईए अब सुन साहुकार अपने परिवार के साथ रहता था, उसके साथ बेटे, साथ बहुए और एक बेटी थी, साहुकार के दरवाजे पर एक जोगी भिक्षा मांगने आता, जब साहुकार की बहुए जोगी को भिक्षा देती, तो वे उन्हें सुहाग की आशिश देता, और जब साहु कार की बेटी भिक्षा देती तो वह कहता कि बेटी है तो सुहागन पर उसके भाग्य में दुहाग लिखा है यह सुनकर लड़की उदास रहने लगी एक दिन उसकी मा ने पूछा बेटी क्या बात है तू उदास क्यों रहती है तब उसने सारी बात अपनी मा को बता दी उसकी मा ने कहा कल मैं सुनूगी कि जोगी क्या कहता है अगले तिन जब जोगी भिक्षा मांगने आया तो साहुकार की बेटी भिक्षा देने गई और उसकी मा दरवाजे के पीछे खड़ी हो गई जोगी ने लड़की को वही बात कही तो उसकी मा बाहर निकल कर आई और कहने बताया कि तुम्हारी बेटी के भाग्ये में सुहाग तो है लेकिन वो दुहाग में बदल जाएगा साहुकार ने जोगी के पैरों में पड़ गई और कहा बाबा इसका कुछ तो उपाई बताओ तब जोगी ने कहा कि यहां कुछ दूरी पर एक गाउं में सोना धोबिन विचार, संसकार, संपन, नेम, धर्म वाली तथा पती परायना है और हमेशा सोमवतिय मावस्या का व्रत रखती है यदि वह इस कन्या की सेवा भाव से खुश होकर अपनी मांग का सिंधूर इसकी शादी के समय इसकी मांग में लगा दे तो इसका ये दुहाग सुहाग में बदल जाएगा नहीं तो विवहा की समय सरप के काटने से इसके पती की मृत्यू हो जाएगी उस जोगी ने यह भी बताया कि वह धोबिन कहीं आती जाती नहीं है यह बात सुनकर साहुकार्णी ने अपनी बेटी से कहा कि तु सोना धोबिन के घर जाकर उसे अपनी सेवा भ करके सारा काम करके वापिस आ जाती एक दिन सोना धोबिन ने अपनी बहू से कहा कि आज कल तो तुम बहुत जल्दी उतकर सारा काम कर लेती हों बहु कहने लगी माजी मैं सोचती हूँ कि आप जल्दी उठकर काम कर लेती हूं मैं तो देर से उठती हूं यह सोच कर दोनों सास बहु अगले दिन जल्दी उठकर बैठ गई कि बात क्या है उन्होंने देखा कि एक लड़की आई और सारा काम करके वापिस चली गई अगले दिन जब वह लड़की जाने लगी तो सोना धोबिन ने उसे रोक लिया और पूछने लगी कि तुम ये सब क्यों करती हो तब लड़की ने जोगी द्वारा कही सब बात उसे बता दी सोना धोबिन पती परायन थी और पूरे भक्ति भाव से सोंवती अमावस्या का व्रत रखती थी उसमें एक अलग ही तेज था वहे लड़की के स साथ जाने को तयार हो गए सोना धोबिन का पती थोड़ा अस्वस्त था अते उसने अपने बहु से कहा कि जब तक मैं लोट करना आऊं तुम कहीं मत जाना शिगर ही वहे लड़की और सोना धोबिन घर पहुच गए साहुकार्णी ने अपनी बेटी का विवाह किया जब फे थोड़ी देर में साप आया और दूले को डसने के लिए आगे बढ़ा तो सोना धोबिन ने करवा आगे करके कच्चे सूत की तार से साप को बांद लिया डर के मारे साप मर गया इस परकार सोना धोबिन ने उसे सुहाग दिया और कहा कि मैंने जितने सोंवतियम आवस्या के व्रत किये हैं उन सब काफल साहुकार की बेटी को मिले और जो आगे करूंगी उस काफल मेरे पती और बेटों को मिले सब लोग सोमवतिय मावस्या की जय जय कार करने लगे अब सोना धोबिन अपने घर की ओर चल पड़ी जब वह चली तो उस दिन भी सोमवतिय मावस्या थी वह बिल्कुल निर्जल थी रास्ते में पीपल के पेड़ के नीचे बैठ कर कहानी कही व्रत किया पीपल के 108 फेरे पीपल की पूजा करने के बाद अपने घर पहुची वहां उसने देखा उसका पती अंतिम सांसे ले रहा है अब उसने जो सोमवतिय मावस्या रास्ते में की थी उसका फल संकलब कर अपने पती को दे दिया उसका पती तुरंथ खड़ा हो गया सब कहने लगे तूने ये क्य किया जो यह है उठ कर खड़ा हो गया उसने कहा मैंने रास्ते में सोमवतिया मावस्या की पीपल की पूजा की 108 फेरी लगाई वरत किया ये उसका ही फल है तब पूरे नगर में ये धिंडोरा पिटवा दिया गया कि सब लोग सोमवतिया मावस्या की पूजा करें, व्रत रखें और 108 पीपल की फेली लगाएं। हे सोमवतियम आवस्या जैसे साहुकार की बेटी को सुहाग दिया, वैसा सब को देना, इस कथा कहानी को सुनने वाले, सुनाने वाले, सब पर अपनी कृपा बरसाना, सब को अमर सुहाग देना, सुक सम्रिधी शांती देना, धन धान्ने से घर परिवार को भरपूर रखना, इन ही शुब कामनाओं के साथ आप सब का बहुत बहुत धन्यावाद, राधी राधी।